Hello everyone, welcome to my channel Learn with Monika ma'am. आज का हमारा टॉपिक है Needs And वांट्स। लेकिन उससे पहले जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे बहुत सारी वीडियोस है जो आप लिए फ़ायदेमंद होंगी। ज़रा सोचो, अगर एयर, वाटर, फूड, क्लोथिंग और शेल्टर ना हो तो क्या होगा? हे भगवान, अगर ये सब चीज़ें नहीं होंगी तो हम इनके बिना कैसे रहेंगे? क्योंकि ये तो हमारी बेसिक Needs हैं। ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे सर्वाइवल के लिए, हमें ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी हैं। ठीक है, हमारी सोसाइटी के इनके अंदर ज़रूरतें हैं। ठीक है, इनके अलावा means of transport, means of recreation, entertainment, education, health care services, ये सब भी हमारी Needs हैं, क्योंकि अगर ये हमें नहीं मिलती है तो हम बहुत परेशान हो जाते हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं our Needs की। सबसे पहले जो हमारी बेसिक नीड है वो है एयर। हमें एयर चाहिए सांस लेने के लिए। ठीक है, एयर में ऑक्सीजन होता है जो हमारे रेस्पिरेशन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। We cannot live in a close room, हम एक बंद कमरे में नहीं रह सकते जहाँ एयर नहीं होगी। अगर पाँच मिनट के लिए भी एयर नहीं होगी तो हमारा जो ब्रेन होता है उसमें ऑक्सीजन नहीं पहुँचती है और हम कोलैप्स हो जाते हैं और मर जाते हैं। इसलिए एयर हमारे सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है। Second basic need is water. हमें पानी चाहिए डिफरेंट फंक्शंस, क्योंकि वो हमारी बॉडी में परफॉर्म करता है, जैसे कि digestion, regulation of temperature, circulation of blood. Besides हमें पानी चाहिए होता है कपड़े धोने के लिए, बर्तन धोने के लिए, पीने के लिए, नहाने के लिए। इसलिए पानी भी बहुत एसेंशियल है हमारे सर्वाइवल के लिए। Next we talk about food. हमें फूड चाहिए ग्रो करने के लिए, हेल्दी रहने के लिए। ठीक है, we get energy from it, हमें उनसे एनर्जी मिलती है डिफरेंट डिफरेंट काम करने के लिए। अगर हम खाना नहीं खाते हैं तो हम मर भी सकते हैं। जैसे कि साइंस से प्रूव होता है कि ह्यूमन बीइंग जो है, he can survive without food for few days. कुछ दिनों के लिए तो वो सर्वाइव कर सकता है। पानी के बिना हम कुछ घंटे रह सकते हैं और एयर के बिना हम सिर्फ कुछ ही मिनट्स रह सकते हैं। ठीक है, so food is also required for our survival. Next is clothes. Clothes जो है, we need clothes to protect us from heat से, कोल्ड से, रेन से, जर्म से, डस्ट से, डर्ट से, इन सब चीज़ों से हमें बचाता है। ये हमें एक सिविलाइज्ड लुक देता है। ठीक है, ये हमें हेल्प करता है कि हम अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर सकें डिफरेंट डिफरेंट सीजन्स में और डिफरेंट डिफरेंट क्लाइमेट्स में। क्लोथ्स जो है वो ग्रेट नीड है ह्यूमन बींग्स की। Next is shelter.
We need shelter to live in. Shelter हमें चाहिए होता है रहने के लिए। हमारे जो घर होते हैं वो हमें शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, हमें हीट, कोल्ड, रेन, एनिमल से, थीफ से, रॉबर से, इन सब से प्रोटेक्ट करते हैं। हम अपने घर में आराम करते हैं, ठीक है, हमारी ज़रूरत की सारी चीज़ें होती हैं, हम उसमें सेफ होते हैं। दस शेल्टर जो है वो भी बहुत इसेंशियल है। Next is means of transport and communication. हमें मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन जो है वो भी हमारी आजकल की जो चेंजिंग वर्ल्ड है उसका एक पार्ट है, ठीक है। समटाइम्स क्या होता है, हमें डिस्टेंस प्लेसेस पे जाना होता है शॉर्ट टाइम में, ठीक है, हमें कम्युनिकेट करना होता है दूसरी कंट्रीज़ में, ठीक है। तो ये सब मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन हमारे लिए बहुत ज़रूरी है at the time of our need. T V, computer, fax, newspaper, magazines, mobiles, telephones, ये सब हमारे मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है। तो मुझे ये ज़रूर बताना किस किस के घर में कंप्यूटर है। कंप्यूटर लैपटॉप नहीं होना चाहिए, कंप्यूटर पूछ रही हूँ मैं, ठीक है। और किस किस बच्चे ने फैक्स देखी हुई है तो मुझे कमेंट में ज़रूर रिप्लाई करें। Next is recreation. We need means of recreation and entertainment too, ठीक है। हमें रिक्रिएशन भी चाहिए और एंटरटेनमेंट भी चाहिए, एंड मतलब कि आराम भी चाहिए और हमें एंटरटेनमेंट भी चाहिए। इससे क्या होता है, हमारी जो बॉडी होती है जो टायर्ड होने के बाद रिफ़्रेश हो जाती है, ठीक है। अगर हम ये सब करते हैं तो हम गेम्स खेलते हैं, गाने सुनते हैं, पिकनिक पे जाते हैं, मूवी एंजॉय करते हैं, टीवी पे हम अपना टाइम स्पेंड करते हैं, ठीक है, दूसरे की हम कंपनी लेते हैं, तो इससे हम रिफ़्रेश होते हैं और अगले दिन के लिए हम रेडी रहते हैं। Next is education. We need education for the development of our body, mind and soul. Education क्यों ज़रूरी है? हमारी बॉडी के लिए, हमारे दिमाग के लिए, हमारी आत्मा के लिए, ठीक है। इससे क्या होता है, हमें नॉलेज मिलती है रिगार्डिंग डिफरेंट सब्जेक्ट्स, ठीक है। हम हमारा दिमाग अलग अलग तरीके से चलने लगता है और इससे हम स्टैंड होते हैं with other people of the world. So education is also very much important in our life. Next is health care agencies. We need health care agencies like hospitals, health care centers, dispensaries, ताकि हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकें, ठीक है। हमें different type of medical facility मिल सके including the vaccination. Health care agencies जो होते हैं वो हमारे लिए workshop, seminars, exhibitions, film shows, ये सब हमारे लिए ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि एक अवेयरनेस हमारे अंदर क्रिएट हो सके about hygiene, sanitation, child care, maternity, ताकि हम बीमारियों से मुक्ति पा सकें, ठीक है। तो ये सारी जो एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स थी ह्यूमन बींग्स की हमारे सर्वाइवल के लिए, हमारे maintenance of health body, healthy body, mind और सोल के लिए, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है our wants. Wants जो होती हैं वो हमारे डिज़ायर होते हैं, हमारे डिमांड होते हैं। So they are a little different from our needs. Wants और डिफरेंट में अब क्या डिफरेंस होता है ये हम देख लेते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं कि नीड और वांट में क्या डिफरेंस होता है। We are feeling thirsty, so we are in a need of glass of water.
हमें प्यास लगी हुई है और हमें पानी का एक ग्लास चाहिए, but we are demanding a glass of soft drink. लेकिन हम क्या मांग रहे हैं? सॉफ्ट ड्रिंक मांग रहे हैं। तो इस कंडीशन में जो ग्लास ऑफ वाटर है वो हमारा क्या हो गया? नीड हो गया, और जो सॉफ्ट ड्रिंक का ग्लास हो गया वो हमारे वांट हो गया। ठीक है, नीड का मतलब होता है ज़रूरत और वांट का मतलब होता है हमारा डिज़ायर या हमारी डिमांड क्या है। ठीक है, एग्जाम्पल और देखते हैं। We are hungry, हम भूखे हैं। We can eat chapatis and vegetable और राइस एंड पल्सेस। ठीक है, लेकिन मुझे क्या चाहिए? पिज़्ज़ा। ठीक है, तो यहाँ पे चपातीज़ और वेजिटेबल राइस या पल्सेस ये हमारी नीड हो जाती है और जो पिज़्ज़ा है वो हमारी वांट होती है। अंडरस्टूड? एक एग्जांपल और देती हूँ। We need a shelter, we can live in an ordinary house. हमें शेल्टर चाहिए और हम एक ऑर्डिनरी हाउस में रह सकते हैं, लेकिन मेरा डिज़ायर है, मेरा वांट है कि मैं बंगलों में रहूँ। तो ऑर्डिनरी हाउस एक नीड है और बंगलो हमारी वांट है। क्लियर है? Example, we need a car to visit our friends. हमें एक कार चाहिए कि हम अपने फ्रेंड के घर जा सकें। We can go there in any car, किसी भी कार में हम जा सकते हैं, लेकिन मेरी डिमांड है कि मैं एक लग्जरी कार में जाऊं। तो इस कंडीशन में कार एक नीड है, लेकिन लग्जरी कार एक वांट है। तो ये सारी जो Needs होती हैं, they are those requirements of human beings जो which are to be fulfilled in any condition. किसी भी कंडीशन में वो फुलफिल होनी चाहिए। लेकिन जो वांट्स होती हैं वो हमारे डिज़ायर या डिमांड होते हैं, ठीक है, जो हमारी कैपेसिटी नहीं होती है कि हम उन्हें अफोर्ड कर सकें। हमारी जो Needs होती हैं they are the requirements for our survival, लेकिन जो वांट्स होती हैं वो लग्जरी लाइफ के लिए होती है। तो हमें अपनी जो वांट्स हैं उनको लिमिट रखना चाहिए, ठीक है, और एक हैप्पी लाइफ जीने के लिए हमारी सिर्फ नीड पूरी हो जाए, that is only important I think. ठीक है, तो बच्चों I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इन केस एनी क्वेरी है आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई भी टाइप का क्वेश्चन आपको अगर नहीं आ रहा हो, कोई चीज़ आपको समझ नहीं आ रही हो, तो भी आप मुझे पूछ सकते हैं कमेंट करके। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.